समस्त ब्रह्मांड को प्रकाशित करने वाले भगवान भास्कर न सिर्फ संपूर्ण संसार के कर्ताधर्ता हैं, बल्कि नवग्रहों के अधिपति भी माने जाते हैं। सूर्यदेव एक ऐसे देव हैं जिनके दर्शन के बिना किसी के भी दिन का आरंभ नहीं होता। रविवार का दिन सूर्यदेव को समर्पित है। भगवान सूर्य का दिन होने के कारण रविवार को भगवान सूर्य की उपासना बेहद ही पुण्यकारक मानी गई है। सूर्यदेव को हिरण्यगर्भ भी कहा जाता है। हिरण्यगर्भ यानी जिसके गर्भ में ही सुनहरे रंग की आभा है। इनकी कृपा दृष्टि प्राप्त करने के लिए रविवार के दिन सूर्य भगवान का विधि विधान से पूजा पाठ किया जाता है। ऐसा करने से भगवान सूर्य की कृपा हमारे परिवार पर बनी रहती है। उदयगामी सूर्य को प्रणाम करना प्रगति की निशानी है, इसलिए सुबह-सुबह स्नान करके उगते सूरज को देखना बहुत ही शुभ माना जाता है और उगते सूरज को देखना भी चाहिए। इससे शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। भगवान सूर्यदेव को पंचदेव में स्थान प्राप्त है। पंचदेव में भगवान गणेश, दुर्गा, शिव, विष्णु और सूर्यदेव शामिल हैं। सनातन धर्म में इन देवताओं की सबसे पहले पूजा का विधान है। ऐसे में सूर्य को सभी देवताओं में विशेष स्थान प्राप्त है। हिंदू धर्म के अनुसार सूर्यदेव ही एकमात्र ऐसे देवता हैं जो प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देते हैं। ऐसा माना जाता है कि जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा से पंचदेव की आराधना करता है उसको यश, पुण्य और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार सूर्यदेव वायु तत्व के अधिपति हैं, इसलिए अर्घ और नतमस्तक होते ही सूर्यदेव उनकी सभी मनोकामना पूर्ण कर देते हैं जो सूर्यदेव की आराधना करते हैं। भगवान सूर्यदेव की साधना वैदिक काल से चली आ रही है। सूर्यदेव को वेदों में ईश्वर का नेत्र और ज्योतिष में ग्रहों का राजा बताया गया है। आपको रविवार के दिन विशेष रूप से सूर्यदेव को जल चढ़ाना चाहिए। इस दिन विधि विधान से सूर्यदेव की पूजा करने से साधक को सातों दिन की पूजा का फल मिल जाता है। रविवार के दिन सच्चे मन से सूर्य की साधना करने पर सूर्यदेव शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान सूर्यदेव की साधना त्वरित फल देने वाली होती है। ऐसे में रविवार के दिन आदित्य हृदय स्तोत्र का आपको पाठ करना चाहिए। इससे आपकी सभी मनोकामना शीघ्र पूरी हो जाएंगी और सूर्यदेव हमेशा सुख समृद्धि और अच्छी सेहत का आशीर्वाद देंगे। आदित्य हृदय स्तोत्र का तीन बार पाठ करने से व्यक्ति को लगे सभी कलंक दूर हो जाते हैं और उसे समाज में सम्मान मिलता है। आप अगर पूरे हफ्ते में सूर्यदेव की पूजा नहीं कर पाते तो रविवार को विशेष रूप से सूर्य को अर्घ दें। आपसे सूर्यदेव हमेशा खुश रहेंगे और घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।